फास्ट फूड और सॉफ्ट ड्रिंक्स के इस दौर में हम आपको चखाने वाले हैं उन जूसिस की प्रेपरेशन का स्वाद जिन से जुड़ी हैं आपकी बच्पन की यादें देखते हैं जलजीरा कैसे बनता है सबसे पहले होती है स्पाउटिंग पाउच के खुले सिरे में स्पाउट डालते हैं और स्पाउटिंग मशीन में रख कर करीब 2 सेकंड्स के लिए प्रेस करके सील करते हैं अब बनता है जूस का बेस शुगर सिरप इसके लिए पहले क्रिस्टल शुगर को इन रो सिरप टैंक में डालते हैं फिर करीब 85 डिग्री सेल्सियस गरम आरो वाटर टैंक में डालते हैं और गरम पानी में चीनी घुलते ही तयार हो जाता है शुगर सिरफ जिसे फिल्टर करके ब्लेंडिंग टैंक में भेज देते हैं अब चलते हैं कॉंसेंट्रेट टैंक की तरफ जहां तयार होता है फ्लेवर आरो वाटर से भरे कॉंसेंट्रेट टैंक में सॉल्ट, जिंजर पाउडर, जीरा पाउडर और काला नमक मिलाते हैं जिससे तयार होता है फ्लेवर वा, क्या मसालेदार जलजीरा तयार हो रहा है फिर नैच्रिल फ्रेवरिंग से ड्रिंक की थिकनेस, स्मूदनेस और स्पाइसिनेस में चारचान लगाती है साथ ही तड़का लगता है खटे लेमन जूस कॉंसेंट्रेट का इस कॉंसेंट्रेट को ब्लेंडिंग टैंक में पंप किया जाता है जहां शुगर सिरप के साथ इसे करीब 20 मिनिट तक मिक्स किया जाएगा इस एक ब्लेंडिंग टैंक की कपैस्टी है 2000 लिटर्स जिससे 8000 पाउचेस फिल किये जाएंगे अब इस मिक्स को होमोजनाइजर के जरीए रेडी बेवरिज टैंक में ट्रांस्फर करते हैं इस मशीन में बेवरिज को सामान कंसिस्टेंसी मिलती है अब बेवरिज से हामफुल बैक्टिरिया मारने के लिए उसे 12 से 15 सेकंड्स तक 85 डिग्री सेल्सियस पर पैस्चराइज करते हैं अब बारी है तैयार बेवरिज को पाउचेज में भरने की यहाँ पर स्पाउट लगे पाउचेज को रैक पर सेट किया जाता है जहां से इन पाउचेज को फिलिंग स्टेशन पर फीड किया जाएगा पॉचेज में फिलिंग के दौरान बेवरिज का टेंपरिचर 85 दिग्री सेल्सियस होता है इस फैक्टरी की तीन फिलिंग लाइन्स में हर मिनिट 310 पॉचेज फिल होते हैं इस मशीन पर पॉचेज के क्याप फिट होते हैं फिलिंग के बाद भी इनका टेंपरिचर 85 दिग्री सेल्सियस है और इन्हें धीरे धीरे पानी में डाल कर 30 तू 35 दिग्री सेल्सियस तक थंडा किया जाता है आठ मिनिट के लिए और फिर एर ड्राय करने के बाद इन्हें कार्टन में पैक करके डिस्टिबिशन के लिए भेज दिया जाता है इस फैक्टरी में हर दिन 2,40,000 जूस के पाउचस तयार होते हैं यानि महीने में करीब 72,00,000 और साल भर में करीब 8,76,00,000 पाउचस साल भर में इतने पाउचस बनते हैं कि दिल्ली और हैदराबाद की जनता को बाटे जाएं तो भी बच जाएंगे जलजीरा के अलावा यहाँ चिली गुआवा, रोस टैमरिंड, शर्बत एक हास जैसे यूनीक फ्लेवर्स भी इस फैक्टरी में बनाये जाते हैं बई मैं तो चला जूस पीने, आप भी कुछ ट्राइ कर लीजिए